हिमाचर प्रदे सरकार यूं तो स्वास्ते की सुभधाय मुहिया करवाने के बड़े बड़े दावे पेश करती आ रहे हैं लेकिन सरकार के ये दावे धरातल पर धराशाई होते नजर आ रहे हैं हमीर बुजिला के मेडिकल कॉलेज में सरकार के ये दावे बिफल सावित हो रहे हैं नदोर तहसील से आए गाउं बटरान के निवासी शुशील पट्याल की माने तो उन्होंने बताया कि वीपल परवार से स्वंदित होने के बावजूद भी मेडिकल कॉलेज में दवाईया नहीं दी गई क्रोना महमारी के चलते इस गिरीप परिवार को सरकार दोरा महिया करवाई गई सुभधा का लाव नहीं मिल पाया है ऐसे में सुशील पट्याल ने सरकार की सुभधा के लिए सवालिया निशान खड़े की हैं उनों सरकार से अस्वाल में दवाईया महिया करवाने की गुहार लगाई है बहीं मरीज शशी पट्याल ने बताया कि मनोरोग से स्वंदित अपना इलाज करवाने के लिए हम इरपुर मेडिकल कॉलेज आये थे डाक्टर को दिखाने के बाद जब सरकारी दवाईयां कॉंटर पर पहुंचे तो बहां पर मौझूद करमचारी ने दवाई देने से इंकार कर दिया उन्होंने कहा कि बैब BPL परिवार और आईश्वन कार्ड होल्डर्स भी हैं लेकिन बहां मझूद करमचारी ने एक नहीं सुनी और दवाई देने से साफ इंकार कर दिया जिस कारण महंगेदाओं पर बाहर से दवाई खरिदनी पड़ी है हम इनकार कर दिया दक्टर के बाद फिर से गया विश्यफर दवाई नहीं दे रहे हैं हम BPL पर बाहर में दे रहे हैं पिर से मैं आया बापिस तो तो उन्हों ड़क्तर जीने पहले लिखा कि यह दो आई उपर वाई मिल जाएगी लग्से लिखा है बही मैटिकल कॉलिज के ब्रिस टिक्सता अधिकारी अनिल बर्मा ने बताया कि इसके बारे में उन्हें कोई शिकाइत नहीं आई है क्योंकि इंडोर के लिए है स्कीम तो उनको हम द्वाईया यहां स्टोर से देते हैं और इनकेस कोई अगर द्वाई हमारे स्टोर में नहीं है क्योंकि द्वाईया अब काफी तरह की द्वाईया है हजारों तरह की कोई ऐसी द्वाईया है जो हमारे स्टोर में नहीं है तो हम जन ओषदी या सीविल सप्लाई से परचेज करके उसको इमीजेटली मेलियाती है। हमने दो फार्मसिस ड्यूटी पर लगाय हुए हैं जो कि वही इसको पिमिश्चित करते हैं कि अजिश्वान हिंकेर की द्वाईया पेशेंट को मेलिया है। यह इंडूर के लिए है इसकी है।